हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आप फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो कृपया पेज को फॉलो जरूर कर दीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, बैटिंग करना है जिसका कर्मा, बॉल को सीमा रेखा पार पहुंचाना है जिसका धर्मा, फ्लावर मत समझ लेना तुम हमको, फायर है अपना रोहित शर्मा। जी हाँ दोस्तों, रोहित शर्मा जो कि अभी भारतीय टीम के तीनों फॉर्मेट के कैप्टन हैं। तीनों फॉर्मेट के कैप्टन होते हुए अभी तीनों फॉर्मेट में इंडिया को नंबर वन पोजीशन पर ला चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना है। Test, one day, T twenty, WTC सारे चीज में इंडिया अभी एक नंबर पर आ गई है। आपको बताते चले कि अभी इंडियन टीम जो कि तीनों फॉर्मेट लेकर अकेले रोहित शर्मा चल रहे हैं। बताते चले कि अभी टेस्ट में इंडिया एक नंबर पर है 117 रेटिंग अंक के साथ। वनडे की बात करें तो एक पर है 121 रेटिंग अंक के साथ, और टी ट्वेंटी की अगर बात करें तो एक पर है दो सौ छियासठ रेटिंग अंकों के साथ। डब्ल्यूटीसी फाइनल की बात करें तो नंबर वन पोजीशन पर है अभी चौंसठ पॉइंट फाइव एट परसेंटेज के साथ नंबर एक पर। जी हाँ दोस्तों, सारे के सारे फॉर्मेट में अभी एक नंबर पर इंडिया अपना स्थान बनाए हुए हैं और इस सारे चीज का श्रेय, सारे नंबर वन का श्रेय रोहित शर्मा को कहीं ना कहीं जरूर जाता है, क्योंकि टी ट्वेंटी हो, वनडे हो या फिर टेस्ट हो, तीनों का कैप्टन अभी रोहित शर्मा को ही बनाया गया है। अगर रैंकिंग की बात करते हैं तो अभी टेस्ट में एक नंबर बल्लेबाज अभी केन विलियमसन है। वनडे में अगर एक नंबर बल्लेबाज की बात करें तो बाबर आजम है जो कि पाकिस्तान से बिलोंग करते हैं। और अगर टी ट्वेंटी में बात करते हैं एक नंबर बल्लेबाज की तो सूर्य कुमार यादव है, जिसको आप सब लोग अच्छी तरह से जानते हैं। अगर बॉलर की बात करें तो टेस्ट में नंबर वन बॉलर jaspritbumrah, और अगर वनडे में नंबर वन गेंदबाज की बात करें तो केशव महाराज है। अगर टी ट्वेंटी में नंबर वन गेंदबाज की बात करते हैं तो आदिल राशिद है जो कि इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं। अगर ऑलराउंडर की बात करें तो टेस्ट में नंबर वन ऑलराउंडर RavindraJadeja है, वनडे में नंबर वन ऑलराउंडर मोहम्मद नबी है और टी ट्वेंटी में नंबर वन ऑलराउंडर शाकिब अल हसन है। जी हाँ दोस्तों, ये तो नंबर वन की बात हो गई। अब आप लोग जान रहे हैं कि हम लोगों के आगे क्रिकेट का महाकुंभ, क्रिकेट का त्योहार जो भारत में मनाया जाता है आईपीएल आने वाली है। दोस्तों आईपीएल आने वाली है, लेकिन आईपीएल फैंस के लिए कुछ उदास होने वाली खबर है। और वो खबर क्या है कि मोस्ट प्रोबेबली बहुत चांस है कि पांच प्लेयर जो है आईपीएल में खेलते हुए नजर नहीं आ रहे हैं, जो कि अपने अपने टीम के लिए रीढ़ की हड्डी साबित होते हैं। बात करते हैं मोहम्मद शमी की, जो हाल फिलहाल अपना नी सर्जरी करवा करके लंदन से लौटे हैं और वो अपना रिहैब बेंगलोर में कर रहे हैं। तो उनका बहुत ही कम चांस है कि आईपीएल तो वो नहीं ही खेलेंगे, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो चार जून से शुरू होने वाली है वो भी नहीं खेलते हुए नजर आ सकते हैं। बात करते हैं चेन्नई सुपर किंग्स की, महेंद्र सिंह धोनी की टीम। डेविन कॉनवे भी न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ जो मैच हो रहा था उसमें चोटिल हो गए और अभी उनका भी रिहैब चल रहा है, जो कि आईपीएल में उनको खेलने का बहुत ही कम चांस बन रहा है। बात करते हैं चेन्नई सुपर किंग्स के ही एक और प्लेयर शिवम दुबे का, जो रणजी ट्रॉफी खेलते हुए क्वार्टर फाइनल में चोटिल हो गए हैं और उनका भी खेलने का चांस बहुत कम नजर आ रहा है। तो चेन्नई सुपर किंग्स को दो दो बड़ा झटका लगा। दोस्तों बात करते हैं मुंबई इंडियंस की, तो सूर्य कुमार यादव भी इस आईपीएल में बहुत कम चांस है कि शुरू के मैच में खेलते हुए नजर आए, और अगर हो सकता है कि कहीं पूरा आईपीएल भी वो मिस ना कर दे, क्योंकि अभी वो पता नहीं है कैसा बॉडी काम कर रहा है नहीं कर रहा है। जब वो खेलने आएंगे तब पता चलेगा। अप्रैल से बोले हैं कि हम शुरू करेंगे खेलना, लेकिन आईपीएल तो बाईस मार्च से शुरू है। दिल्ली कैपिटल्स की बात करें तो डेविड वार्नर भी चोटिल हो गए हैं और उनका भी खेलना बहुत संदिग्ध लग रहा है, उनका भी कोई चांस नहीं बन रहा है कि वो भी खेलेंगे। राशिद खान जो कि गुजरात टाइटंस से बिलोंग करते हैं, जो कि वहां के वाइस कैप्टन रह चुके हैं, वो भी इस आईपीएल में शुरू के मैचों में खेलते हुए नजर नहीं आएंगे और शायद पूरा आईपीएल भी मिस करने का चांस बन रहा है, क्योंकि उनके भी कमर का ऑपरेशन हुआ है और पूरी तरीके से अभी फिट नहीं हो पाए हैं। दोस्तों क्या लगता है आपको आईपीएल में ऐसा प्लेयर नहीं रहेंगे तो क्या मजा आएगा या नहीं आएगा? आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। बाकी INDIA NO.1 सारे फॉर्मेट में हो गई है, इसके लिए बहुत बहुत रोहित शर्मा को बधाई।